प्रधानमंत्री मोदी तीन दिन के ऑस्ट्रेलिया दौरे के बाद आज देर रात तक दिल्ली पहुंचेंगे। पीएम मोदी की इस यात्रा में चीन के खिलाफ ए आई पावर यानी Australia India की ताकत कितनी बढ़ी है, अब चीन के खिलाफ नया मोर्चा खोलने की पूरी तैयारी है। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया में भारत विरोधी एजेंडा चलाने वालों पर भी एक्शन तय है।
अगर क्रिकेट की भाषा में मैं कहूं तो हमारे संबंध टी ट्वेंटी मोड में आ गए हैं।
भारत और ऑस्ट्रेलिया की टी ट्वेंटी वाली फ्रेंडशिप नई उम्मीदों और संकल्पों के साथ आगे बढ़ रही है। ऑस्ट्रेलिया दौरे के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को sydney में गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। एक साल के अंदर प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलिया के पीएम Anthony Albanese छठी बार मिले हैं और इस मीटिंग में दोनों देशों के रिश्तों की मजबूती को और सॉलिड बनाने की बात हुई।
फ्रेंड्स, आज प्रधानमंत्री अल्बनीज़ से वार्ता में हमने अगले दशक में अपनी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को नई ऊंचाइयों पर ले जाने पर बात की। नए क्षेत्रों में आपसी सहयोग की संभावनाओं पर विस्तार में चर्चा की।
मोदी अल्बनीज की वन टू वन मीटिंग में मिलिट्री कॉपरेशन, डिफेंस और ट्रेड समेत कई मुद्दों पर बात हुई। ग्लोबल साउथ से लेकर इंडो पैसिफिक रीजन में बैलेंस बनाए रखने को भी दोनों देशों ने अहमियत दी। ऑस्ट्रेलिया ने बेंगलुरु में एक कॉन्सुलेट खोलने का ऐलान किया है, जबकि भारत ब्रिस्बेन में कॉन्सुलेट खोलने की तैयारी कर रहा है। दोनों देशों के बीच कई एम ओ यूज भी साइन किए गए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया के sydney में ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री Anthony Albanese के साथ द्विपक्षीय मुलाकात की। यह मुलाकात इसी जगह पर हुई थी, यहाँ का एडमिरल्टी हाउस जो कि विश्व फेमस है। और इस मुलाकात के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के आपसी हितों से जुड़े तमाम मुद्दों पर चर्चा की है। पीएम मोदी ने इंडो पैसिफिक को लेकर भी ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री के साथ बातचीत की। इसके साथ ही इस पूरे क्षेत्र में शांति और क्षेत्रीय स्थिरता बनाए रखने पर भी चर्चा हुई है।
पीएम मोदी ने अल्बनीज के सामने भारत और भारतीयों से जुड़े मुद्दों की बात की। मोदी ने ऑस्ट्रेलिया में हिंदू मंदिरों को निशाना बनाए जाने का मुद्दा भी उठाया और भविष्य में ऐसे हमले बर्दाश्त न करने की बात कही। यानी ऑस्ट्रेलिया में बैठकर भारत विरोधी एजेंडा चलाने वाले खालिस्तानियों को मोदी ने कड़ी चेतावनी दे दी।
ऑस्ट्रेलिया में मंदिरों पर होने वाले हमलों और अलगाववादी तत्वों की गतिविधियों के संबंध में हमने पहले भी बात की थी और आज भी हमने बात की है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के सौहार्दपूर्ण रिश्तों को कोई भी तत्व अपने विचारों या अपने एक्शन से आघात पहुंचाए, ये हमें स्वीकार्य नहीं है।
पीएम मोदी की मांग पर अल्बनीज ने मंदिर पर हमला करने वालों पर कड़ी कार्रवाई का भरोसा दिया। आज sydney में प्रधानमंत्री मोदी की back to back diplomatic meetings रहीं। प्रधानमंत्री ने ऑस्ट्रेलिया के गवर्नर जनरल डेविड हर्ले से मुलाकात की। sydney में बिजनेस लीडर्स के साथ मोदी ने राउंड टेबल मीटिंग की और इनको भारत में इन्वेस्टमेंट का न्यौता दिया। आज पीएम मोदी की सबसे महत्वपूर्ण बैठक ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री Anthony Albanese के साथ हुई। अपनी यात्रा के दौरान पीएम मोदी ने ऑस्ट्रेलिया के नेताओं को विश्व प्रसिद्ध डोकरा कला से बने तोहफे दिए। ये भारत में दस्तकारी की सबसे प्राचीन कला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा के दौरान sydney हार्बर ब्रिज और ओपेरा हाउस को भारतीय तिरंगे के रंगों में सजाया गया। मोदी के ऑस्ट्रेलिया दौरे की जबरदस्त चर्चा वहां की मीडिया ने भी की। The Australian और फाइनेंशियल रिव्यू जैसे ऑस्ट्रेलियाई अखबारों ने प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर को फ्रंट पेज पर जगह दी और उनकी लोकप्रियता की दिल खोलकर तारीफ भी की। फाइनेंशियल रिव्यू ने लिखा, नमस्ते Australia, Modi rocks Sydney. वहीं the Australian अखबार ने पीएम मोदी को बॉस बताया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री को भारत आने का न्योता दिया है, जब क्रिकेट का वर्ल्ड कप मैच चल रहा होगा और दिवाली के सेलिब्रेशन का भी उस वक्त वक्त होगा। और साथ ही पीएम मोदी ने सितंबर में होने वाले जी ट्वेंटी लीडर्स समिट को लेकर भी ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री को भारत आने का न्योता दिया है। कुल मिलाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की है ऑस्ट्रेलिया यात्रा अगर देखें तो इस यात्रा से भारत ऑस्ट्रेलिया के संबंधों को एक नई ऊंचाई मिलती हुई दिखाई दे रही है। कैमरामैन एस जयदीप के साथ Vishal Pandey, Zee Media, Sydney, Australia.
Bharat और ऑस्ट्रेलिया मिलकर अपने कॉमन विरोधी चीन को काउंटर कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी की इस यात्रा से चीन के खिलाफ नई स्ट्रैटेजी की शुरुआत हो सकती है। अब बात करते हैं पहली रणनीति की, समंदर में मिलकर मुकाबला। समंदर में चीन की दादागिरी का मुकाबला भारत और ऑस्ट्रेलिया मिलकर करेंगे। हिंद महासागर से लेकर प्रशांत महासागर तक चीन के खिलाफ दोनों देश एक दूसरे से इंटेलिजेंस इनपुट साझा कर सकते हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया की नेवी के बीच तालमेल और बेहतर करने की दिशा में कदम उठाए जा सकते हैं। दूसरी रणनीति, एंटी चाइना कॉरिडोर। चीन के संबंध अपने ज्यादातर पड़ोसी देशों के साथ अच्छे नहीं हैं और इसकी वजह है दूसरों की जमीन पर बुरी नजर रखने की उसकी आदत। भारत और ऑस्ट्रेलिया मिलकर चीन विरोधी देशों को साथ ला सकते हैं। इंडोनेशिया और मलेशिया जैसे देशों को मिलाकर चीन के विस्तारवाद का मजबूती से जवाब दे सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरी रणनीति की, चीन पर आर्थिक प्रहार। चीन लड़ाई झगड़े से ज्यादा अपने कारोबार से दूसरे देशों को काबू में करने के लिए जाना जाता है। चीन के इस गुरूर को तोड़ने के लिए पश्चिमी देश भारत के साथ खड़े हैं। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया समेत कई देशों को लगता है कि मैन्युफैक्चरिंग में भारत ही चीन को पछाड़ सकता है। इसकी शुरुआत हो गई है। कई विदेशी कंपनियां धीरे धीरे चीन से अपने मैन्युफैक्चरिंग सेंटर्स को हटाकर भारत में शिफ्ट कर रही हैं और टेक कंपनी एप्पल ने तो इसकी शुरुआत भी कर दी है।
Zee News.